गुड मॉर्निंग बच्चे लोग, और आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं sexual reproduction in flowering plant. तो जैसे आप लोग को बताए थे पिछले लेक्चर में कि आप लोग का जो लेक्चर पिछला था वो था हाइड्रोफिली, जो कि एक एबायोटिक Pollination हो रहा था, उसमें एबायोटिक एजेंट थे जो कि Pollination में हेल्प कर रहे हैं, तो जो कि वाटर थे। और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे जो कि बायोटिक Pollination होगा, जो कि एनिमल के थ्रू जो Pollination होता है उसमें हम लोग entomophily जो होता है, जो इंसेक्ट के थ्रू पार्टिकुलरली होता है, वो बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये क्रैश कोर्स है बच्चा लोग, क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर टू है, लेक्चर एटीन हम लोग पहुंच गए हैं। जो जो नए बच्चे लोग जुड़ रहे हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चा लोग, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, और लाइक कर लीजिएगा और कमेंट कीजिएगा जो आपके डाउट होंगे वो। चलिए हम लोग वीडियो की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चा लोग, ये है जूफिली। जूफिली की स्लाइड पे हम लोग आ गए हैं। तो जूफिली में हम लोग पहले देख लेते हैं कि जूफिली क्या होता है। तो जूफिली में हम लोग बेसिकली देखते हैं कि जो Pollination होता है एनिमल के थ्रू, उसी को बोलते हैं हम लोग जूफिली। और जो प्लांट जो जूफिली के थ्रू Pollination करता है उसको हम लोग बोलते हैं जूफिलस प्लांट। तो देखिए उसका जो जूफिली करने वाले जो Pollination प्लांट होते हैं उनमें फ्लावर कैसा होता है, कैसा कैसा उसमें क्या प्रेजेंट होता है। तो उसका फ्लावर जो होता है बच्चा लोग लार्ज होता है, क्योंकि उसके लार्ज होने का कारण होता है कि जो जो इंसेक्ट होते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं, जो एनिमल होते हैं उनसे अट्रैक्ट करते हैं। और अट्रैक्टिव होते हैं, क्यों अट्रैक्टिव होते हैं? क्योंकि उसका जो फ्लावर होता है बहुत कलरफुल होता है, उसमें नेक्टर ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, हाईली सेंटेड फ्लावर होते हैं, इस कारण से वहाँ पे अट्रैक्ट होते हैं। तो पहला हम लोग जूफिली में हम लोग देखेंगे entomophily. तो entomophily प्लांट के बारे में, तो entomophily प्लांट कैसा होता है, जो कि इंसेक्ट के द्वारा जो Pollination हो बच्चे लोग, उसी को बोलते हैं हम लोग entomophily. अब देखिए इंसेक्ट में मेजर, मेजरली 80% जो होते हैं बच्चा लोग वो होते हैं बीज, जो कि बीज होता है जो डोमिनेंट बायोटिक पॉलिनेंट है, जो कि एनसीईआरटी का आप लोग का लाइन है बच्चा लोग, जो कि है 80% बीज करता है। अब देखिए ये जो आपका, अब देखिए लाइन देख लीजिएगा बच्चा लोग, मोस्ट ऑफ इंसेक्ट जो Pollination करते हैं वो 80% जो होता है कौन, हनी बीज करते हैं। अब देखिए मोस्ट ऑफ इंटोमोफिलस प्लांट, जो मोस्ट ऑफ इंटोमोफिलस प्लांट होते हैं उनमें जो अट्रैक्टिव होने के कारण वो ऑर्नामेंटल भी होते हैं। ऑर्नामेंटल क्या कि उसको हम घर में सजाने के लिए यूज करते हैं, समझे। तो ऑर्नामेंटल जो प्लांट होते हैं उसमें मैक्सिमम एनर्जी लगता है क्या करने के लिए, Pollination करने के लिए, क्योंकि वो जो फ्लावर होते हैं उनमें एडेप्टेशन लाना पड़ता है, उस, उसका अट्रैक्टिव कलर बनाने में, उसमें आपको पॉलन नेक्टर ग्लैंड बनाना होता है। तो नेक्टर ग्लैंड बनाना होता है, तो नेक्टर बना रहा है कोई प्लांट है जो कि जैसे आप लोग को पिछले क्लास में बताए थे वो था आपका एबायोटिक, उसमें तो कुछ नहीं बन रहा था, सिंपली एबायोटिक के थ्रू Pollination हो जा रहा है। इसको यहाँ पे अवार्ड देना पड़ता है, यहाँ पे कुछ देना पड़ता है इंसेक्ट को ताकि ये Pollination हो, तो इसमें तो एनर्जी ज़्यादा लगेगा। तो इसी कारण ये प्लांट होते हैं कुछ कुछ एडेप्टेशन लाते हैं, जैसे कि यहाँ पे जिसका फ्लावर होता है अट्रैक्टिव होता है, इसमें स्पेशल फ्रेगनेंस सेंट रहता है प्रेजेंट बच्चा लोग, जो कि सेंट मतलब कहें तो उस फ्लावर का बहुत ज़्यादा हाईली सेंटेड कुछ कुछ फ्लावर होते हैं, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। बस अभी ये वीडियो देखिए बच्चा लोग, इसमें हम लोग कौन कौन सा है जो नेक्टर ग्लैंड प्रेजेंट होता है वो लेमन में होता है, कोरिएंडर में होता है, ऑनियन में होता है, लोबिया में होता है, एप्पल, पियर और सनफ्लावर, ये सारे जो होते हैं बच्चा लोग एक फैमिली में आते हैं। ये सब एग्जाम्पल जिसको हम बोलते हैं एस्टेरेसिया फैमिली। अब देखिए कुछ कुछ लेबिटी फैमिली के भी जो मेंबर्स होते हैं वो होते हैं बच्चा लोग कुकुम्बर, कॉटन, टोबैको, ब्रासिका, इक्लिप्टस, जो कि पॉलन ग्रेन होता है, इसमें पॉलन किट रहता है बच्चा लोग। इन लोग के पॉलन इनके इनमें तो नेक्टर ग्लैंड होगा ही, इन लोग इन लोग के अलावा नेक्टर ग्लैंड होने के अलावा इनमें पॉलन किट होता है। पॉलन किट क्या प्रोवाइड करता है बच्चा लोग, जैसे कोई भी इंसेक्ट आया किसी भी प्लांट पे, तो मान के चलिए ये एंथर है, एंथर पे आया तो इसका जो इंसेक्ट है एंथर पे आया तो ये तो कैसे पॉलन ग्रेन कैरिड आउट करेगा, तो उसमें स्टिकी कैरेक्टर होता है, जिससे क्या होता है कि उसके इंसेक्ट के जो बॉडी पे होता है जाकर पॉलन ग्रेन चिपक जाता है। और नेक्स्ट अगर किसी भी स्टिग्मा पे वो अगर जाता है, देन आफ्टर दैट ये जो पॉलन ग्रेन है एक दो के मात्रा में अगर इसमें हज़ार सटा तो यहाँ पे तो कुछ ना कुछ तो एक दो तो गिरना चाहिए ही। अगर एक दो भी हो गया तो एक से भी अगर Pollination यहाँ हो जा रहा है, Pollination के बाद इसका जो आगे वाला प्रोसेस होता है वो हो रहा है, पॉलन पिस्टिल इंटरेक्शन जो होता है वो हो रहा है, तो ये तो Pollination इसका सक्सेसफुल हो गया। तो यही होता है पॉलन किट। तो देखिए कुछ कुछ जो Flowering Plant होते हैं उसमें स्पेशल एडेप्टेशन आ जाता है। उस Flowering Plant में क्या स्पेशल एडेप्टेशन आता है वही हम लोग डिस्कस करते हैं, जिससे वो ये इंसेक्ट के थ्रू Pollination होता है। तो देखिए एक जो लीवर मैकेनिज्म है, लीवर और मैकेनिज्म, और इसको हम बोलते हैं टर्न पाइप मैकेनिज्म, जो कि फाउंड होता है, जिसमें पाया जाता है सेल्विया में। जैसे कि यहाँ पे आप लोग को एग्जाम्पल में देख रहे होंगे, सेल्विया जो अपना होता है वो बाइलेबिएट होता है। देखिए यहाँ पे जो यहाँ पे जो यहाँ पे देख रहे होंगे लिप्स की तरह आपको यह स्ट्रक्चर दिख रहा होता है, इसको हम बोलते हैं बाइलेबिएट। बाइलेबिएट इसका कोरोला होता है। प्रोटेंड्री इसमें कंडीशन होता है बच्चा लोग, प्रोटेंड्री उसी को बोलते हैं जो कि इसका मेल पार्ट होता है। मेल पार्ट मतलब इसका एंथर जो होता है, एंथर इसमें इसका पॉलन ग्रेन पहले डेवलप्ड कर जाता है, देन आफ्टर दैट इसका जो स्टिग्मा होता है, जो कार पिस्टिल वाला पार्ट होता है, कार्पेल का पार्ट होता है, वो देन आफ्टर दैट बाद में डेवलप करता है। मतलब इसमें मेल पहले डेवलप्ड हो जाता है, फीमेल बाद में डेवलप्ड होता है। इससे होता है क्या कि इसमें क्रॉस Pollination होता है। क्रॉस Pollination क्यों होगा, क्योंकि इसमें तो पहले मेल डेवलप कर गया, मेल फटेगा, इसका पॉलन ग्रेन तो साधारण निकल जाएगा, फीमेल बाद में अगर डेवलप करती है देन आफ्टर दैट इसका Pollination सेल्फ कैसे होगा, पॉलन ग्रेन तो यहाँ पे साथ सारा निकल जाएगा। तो यहाँ पे क्रॉस Pollination होता है और वही इंसेक्ट के थ्रू होता है। जनरली हम लोग देखते हैं जो कि होता है, यहाँ पे देखिए जो पॉलन ग्रेन हो, एंथर जो होता है, एंथर का पार्ट होता है और ये फिलामेंट से कनेक्टेड होता है। तो यहाँ पे देखते हो कि दो जो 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 दो स्ट्रक्चर जुड़ा हुआ रहता है, टेट्रास्पोरेंजिएट में जो दो स्ट्रक्चर जुड़ा हुआ रहता है, ये देखिए एक थीका है और एक थीका ये है। तो यहाँ पे देखिए दोनों जो जुड़ा हुआ रहता है बच्चा लोग, ये जुड़ा हुआ रहता है कनेक्टिव टिश्यू से, लेकिन इसके प्लांट में जो कनेक्टिव टिश्यू होता है वो इलोंगेट हो जाता है। इलोंगेट होने के कारण होता है क्या कि देखिए ये जो स्ट्रक्चर है इस तरह से बन जाता है बच्चा लोग, इस तरह से बन जाता है। तो यहाँ पे ये ऐसे बनने के कारण एक होता है जो कि फर्टाइल होता है, जो एक एंथर जो होता है वो फर्टाइल होता है और एक जो होता है इनफर्टाइल होता है। तो देखिए कौन फर्टाइल होता है और कौन इनफर्टाइल होता है वही हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए ये जो होता है ये स्ट्रक्चर होता है जो कि फर्टाइल होता है, और यहीं पे देखिएगा ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर बन जाता है। यहाँ पे इसका कनेक्टिव जो हो गया इलोंगेट कर गया, जो कि सटा हुआ था। ऐसे आप लोग को नॉर्मल देख रहे होंगे जितना भी एग्जाम्पल जो कि था, यहाँ पे सटा हुआ रहता है और ये इसका एंथर है और ये इसका फिलामेंट है, लेकिन इसका इलोंगेट कर जाता है। इलोंगेट करने के बाद आप देखिए ये हो गया फिलामेंट, अब आपका ये हो गया अब फिलामेंट। तो देखिए क्या होता है यहीं पे, तो यहाँ पे ये ऐसे ऐसा स्ट्रक्चर बन जाता है। तो ये स्ट्रक्चर होने के कारण होता है क्या बच्चा लोग कि देखिए मान के चलिए कि यहाँ पे इंसेक्ट बैठता है, तो इसका होता है क्या स्ट्रक्चर, जैसे देखिए यहाँ पे बैठा ना तो ये ये पाइप की तरह होता है, यहाँ पे बैठेगा, यहाँ पे दबाव पड़ा तो ये होता है, यहाँ पे इंसेक्ट के बॉडी में आके सट जाता है। तो ये जो होता है जहाँ पे बैठता है, जॉन स्ट्रक्चर पे अगर इंसेक्ट बैठता है वो इनफर्टाइल होता है, और जैसे ही यहाँ पे इंसेक्ट बैठता है इससे भार पड़ने के कारण ये घूमकर यहाँ पे इसका बॉडी पे इसका जो ये फर्टाइल वाला पार्ट है, ये जो एंथर है फर्टाइल होता है। तो ये फर्टाइल होने के कारण होता है क्या कि ये जो यहाँ पे दबाव पड़ा, जो इनफर्टाइल स्ट्रक्चर पे बैठा, क्यों इनफर्टाइल स्ट्रक्चर पे बैठता है, क्योंकि यहाँ पे जो यहाँ पे होता है क्या ना कि यहाँ पे नेक्टर ग्लैंड प्रेजेंट होता है, तो यहाँ पे नेक्टर खाने के लिए आता है, तो यहाँ पे बैठ जाता है ये स्ट्रक्चर पे। बैठने के कारण होता है क्या कि इसका जो पाइप की तरह होता है, टर्न पाइप मैकेनिज्म है जो कि ये घूम जाता है पाइप की तरह। होता है कि घूमने के बाद इसका जो ये स्ट्रक्चर है इसका बॉडी में जाकर सट जाता है, इंसेक्ट के बॉडी में। होता है क्या उसके बाद इसके बॉडी में सट जाने के बाद इसका पॉलन ग्रेन हो गया। अब अगले अगर फ्लावर पे यही अगर पॉलन ग्रेन जाता है तो यही पॉलन ग्रेन डस्ट कर जाता है, वहाँ पे डस्ट करता है तो वहाँ पे क्या होता है कि उसके स्टिग्मा पे डस्ट होने के बाद Pollination हो जाता है। तो चलिए इसको हम एक वीडियो के थ्रू आपको बताते हैं बच्चा लोग कि क्या क्या प्रोसेस होता है। आप लोग इस लाइन को पूरा पढ़ लीजिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो पर देखते हैं, एनिमेशन एक वीडियो है, उसमें देखिए आप लोग को ये, ये लीवर पाइप मैकेनिज्म कैसे होता है। तो चलिए वीडियो की ओर ले चलते
चलिए बच्चा लोग देखिए, अब आप लोग को हम लोग दिखाते हैं आप लोग को कि कैसे ये Pollination सैल्विया करता है। वीडियो के थ्रू आप लोग को रिप्रेजेंट आउट करते हैं बच्चा लोग। तो देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर है, देखिए बच्चा लोग जो यहाँ पे Pollination हो रहा है इंसेक्ट के द्वारा हो रहा है, जो कि यहाँ पे इंसेक्ट एक इंसेक्ट दूसरे इंसेक्ट पे जा रहा है। तो ये देखिए सेल्विया वाला प्रोसेस है। देखिए इसके बॉडी पे कैसे इंसेक्ट आके कैरिड आउट कर रहा है। देखिए यहाँ पे जैसे ही इंसेक्ट यहाँ पे बैठा उसके एक एंथर पे, तो देखिए एक एंथर है जो कि इसके बॉडी पे आके स्टिक आउट हो जा रहा है। स्टिक आउट होने के कारण क्या होता है, इसका पॉलन ग्रेन इसके बॉडी पे सट जा रहा है। जैसे देखिए ये जैसे ही बैठा, देखिए ऊपर से एक स्ट्रक्चर आ रहा है जो कि ये एंथर है इसका। तो यही होता है इसका लीवर पाइप मैकेनिज्म, जो कि एक एंथर पे इसका जो इनफर्टाइल जो एंथर था उस पर भार पड़ने के कारण इसका दूसरा एंथर जो होता है इसके बॉडी पे स्टिक आउट हो जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे बॉडी देखिए यहाँ पे स्टिक के थ्रू यहाँ पे देखा जा रहा है एक्सपेरिमेंट करके, तो देखिए यहाँ पे ये Pollination होता है। तो चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा बच्चा लोग। देखिए यहाँ पे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि कैसे ये सैल्विया Pollination करता है। तो चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड पे अब आते हैं बच्चा लोग। बच्चा लोग तो आप लोग वीडियो देखे होंगे जिसमें लीवर पाइप मैकेनिज्म आप लोग समझे होंगे कि देखिए यहाँ पे इंसेक्ट आके बैठ रहा है, तो यहाँ पे देखिए कैसे इसका जो एक एंथर है, यहाँ पे आप लोग देखे होंगे कि एक एंथर है इसका फिल जो कनेक्टिव टिश्यू है जो कि एक साथ जोड़ का काम करने वाला होता है वो इलोंगेट हो जाता है, वो बड़ा हो जाता है। जो कि एक जो ऊपर वाला स्ट्रक्चर होता है वो फर्टाइल होता है और नीचे वाला जो स्ट्रक्चर होता है इनफर्टाइल होता है, जो कि ये स्ट्रक्चर और इनफर्टाइल के पास वहाँ पे इसका नेक्टर ग्लैंड होता है क्या, तो यहाँ पे नेक्टर के लिए सक करने के लिए आता है इंसेक्ट। और यहाँ पे जैसे ही बैठ रहा था आप वीडियो में देखे होंगे कि इसका जो बैक साइड से इसका जो एंथर है वो स्टिक आउट कर रहा था और उसमें पॉलन ग्रेन छोड़ रहा था। तो ये आप लोग देख लिए लीवर पाइप मैकेनिज्म, लीवर और टर्न पाइप मैकेनिज्म। अब देखिए आप लोग को कुछ कुछ जो जो फ्लावर होते हैं, कुछ कुछ जो प्लांट होते हैं, जैसे बॉगनविलिया है, उसका ब्रैक्ट्स इतना सुंदर रहता है, जो ब्रैक्ट्स होता है जो मॉडिफाइड लीफ से बना हुआ रहता है बच्चा लोग, जो कि इतना सुंदर रहता है कि उसका जो ब्राइट और ब्रैक्ट को देख के ही उसका Pollination कुछ कुछ इंसेक्ट उससे होता है। तो उसका जो बहुत अच्छा जो सुंदर सुंदर ब्रैक्ट होता है वो किस में होता है बच्चा लोग, वो होता है बॉगनविलिया में। अब देखिए हम लोग देखते हैं कुछ कुछ जो सिम्बायोसिस के थ्रू Pollination होता है, जो एनिमल है उसमें कुछ कुछ जो Pollination होता है वो सिम्बायोसिस के थ्रू होता है। जैसे कि यक्का प्लांट होता है जो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाता है एक इंसेक्ट से, जो कि उसका पूरा नाम है पॉर्न्यूबा यकासेला। पॉर्न्यूबा यकासेला इसका नाम है बच्चा लोग, जो कि एक मॉथ है, समझे। तो ये Pollination होता है पॉर्न्यूबा फीमेल मॉथ से। फीमेल मॉथ जो होता है, देखिए क्या होता है प्रोसेस में बच्चा लोग, देखिए ये है जो कि आप लोग का स्टाइल वाला पार्ट है, ये है स्टाइल वाला पार्ट, इससे ऊपर क्या रहता है स्टिग्मा, और ये होता है जो आपका स्ट्रक्चर है ये होता है ओवरी। तो ओवरी को ये क्या करता है कि वो होल करता है, होल करता है मतलब छेद करता है। छेद करने के बाद ये अपना जो एग है जो इसमें ले आउट करता है। तो ले आउट करने के बाद क्या होता है कि इसी के एंथर से पॉलन ग्रेन लेता है। पॉलन ग्रेन लेने के बाद जो ये होल किया उसको सक आउट करता है, और कुछ कुछ जो होता है पॉलन ग्रेन वो लेके वो उसके बॉडी में चिपक जाता है। चिपक जाने के बाद होता है क्या कि अगर नेक्स्ट अगर वही फ्लावर पे इसी के सेम स्पीसीज के फ्लावर पे अगर जाता है, उसके अगर ओवरी में जाता है, ओवरी में जाने के बाद अगर वो फिर से अगर एग ले करता है
तो वहाँ पे ये Pollination इसका हो जाता है। तो इसका जो Pollination होता है, इसका जो लाइफ साइकिल होता है, ये दोनों पे डिपेंड करता है, जो कि इसका यहाँ पे सेफ एग ले, लेइंग प्लेस भी हो जाता है इसका, जो कि यहाँ पे इसका अपना जो एग होता है वो सेफ ले भी प्रोसेस हो जाता है, और इसका जो Pollination होता है इस प्रोसेस के थ्रू हो जाता है। क्या कि क्या करता है कि इसी के जो एंथर से पॉलन ग्रेन लेकर इसका जो होल होता है, जो छेद करता है, उसी को सील आउट कर देता है, और कुछ कुछ जो पॉलन ग्रेन होता है उसके बॉडी में चिपक जाता है, और वो नेक्स्ट अगर फ्लावर पे जाके अगर उसमें अगर वो सेफ ले एग कर रहा है तो उसमें Pollination हो जाता है। तो ये एक तरह से यक्का प्लांट में होता है। एक ही एक ऐसा फ्लावर होता है जो कि सबसे टॉलेस्ट फ्लावर है, बड़ा नहीं, सबसे टॉलेस्ट फ्लावर है, जो कि बोलते हैं उसको हम एमार्फोफेलस। एमार्फोफेलस होता है जो कि छः फीट लंबा है, मतलब लंबा है, ये फ्लावर है जो कि बड़ा नहीं है, मतलब ये लंबा फ्लावर है जो कि एमार्फोफेलस है, जो कि छः फीट का है, जो कि इंडियन में आप लोग यहाँ तक आदमी भी छः फीट लंबा नहीं होता है, ह्यूमन भी छः फीट इंडियन में होता है जो कि लंबा नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए छः फीट लंबा यहाँ पे फ्लावर है। तो इसमें होता है क्या, ये, ये जो प्रोसेस आपको यक्का प्लांट में होता है वो सेम इस एमार्फोफेलस प्लांट में जो एमार्फोफेलस इसका, इसका फ्लावर होता है इसमें होता है सेम प्रोसेस में। इसमें भी वही होता है, ओवरी में आता है और ओवरी में इसका जो होता है एक ले करता है, और इसमें भी होल करके थ्रू इसका जो होता है Pollination होता है। तो चलिए उम्मीद करते हैं यहाँ पे आपको वीडियो पसंद आया होगा बच्चा लोग। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे फ्लोरल रिवार्ड के बारे में कुछ कुछ डिस्कस करेंगे, जो कि entomophily का ही कुछ पार्ट है, आप लोग को वो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।